अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ लेडीज़ coat जो कि medical में होता है, जैसे कि medical लाइन में जो होता है, nurse वगैरह जो पहनती हैं, वो मैं बताऊंगा। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पैटर्न चाहिए तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों जो चीज़ मैं बना के आपको दिखाने जा रहा हूँ कि क्या चीज़ बनाऊँगा वो मैं आपको दिखाता हूँ, क्योंकि मेरे पास दो पीस आए थे, मैंने एक बना लिया है और एक मैंने आप लोगों के लिए, मैंने कि चलो आप लोगों को भी बता दूँ। ये देखिए, ये इस तरीके से आएगा। ये जो होता है जो nurse वगैरह medical लाइन में पहनती हैं जैसे, तो इसको किस तरीके से बनाएंगे वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो इसको सीखने के लिए वीडियो को आप एंड तक देखें। तो दोस्तों अब करते हैं हम वीडियो को शुरू। तो ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम इसका नाप देख लेते हैं। तो नाप इसका ये है, इसकी चौंतीस इंच लंबाई है, छत्तीस इंच चेस्ट है, इसमें लूजिंग डालनी है, और तैंतीस इंच कमर है, उनतालीस इंच हिप है। बाजू की लंबाई जो है वो बाईस इंच है और तीरा इसका जो है वो पंद्रह इंच है। ठीक है, तो इसको किस तरीके से काटेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। तो ये नाप अपने सामने इस तरीके से रख लेता हूँ मैं। और ये देखिए, ये जो कपड़ा जो होता है ना, ये कपड़ा हमारे पास में है, ये पैंट वाली अर्ज का है। देखिए बावन इंच इसका अर्ज है, छब्बीस इंच का एक तरफ से है ये, तो ये थोड़ा सा अर्ज इसका बड़ा है। तो देखिए सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें ये नीचे की साइड में तकरीबन इसमें थोड़ा चौड़ाई फोल्ड होता है, तो हम साढ़े तीन इंच का निशान लगाएंगे, तो तीन इंच हम इसको फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से। और ये जो है इसको हम इस तरीके से लगा लेते हैं ताकि जो छोटा बड़ा ये काट देंगे। तो ये हमने, आप इससे पतला भी मोड़ सकते हैं, इससे ज़्यादा इसलिए फोल्ड कर लेते हैं क्योंकि ये चीज़ें जल्दी ख़राब नहीं होती हैं। अगर बाई चांस लंबाई कम हो गई तो आप यहाँ से खोल के इसको बढ़ा सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा फोल्ड करते हैं और थोड़ा सा हैवी लुक भी आ जाती है इससे, क्योंकि भारी रहता है। अभी देखिए इसकी चौंतीस इंच लंबाई है, तो हम देखिए इस तरीके से चौंतीस इंच और आधा इंच मार्जिन ऊपर इस तरीके से लेंगे। देखिए ऐसे करके ये निशान लगाएंगे। ये लगाने के बाद में ये देखिए, ये जब पहनते हैं ना तो ये सूट वगैरह या कोई भी हमने ड्रेस पहनी होती है उसके ऊपर डाला जाता है। तो इसका जो मुड्डा काटेंगे हम साढ़े आठ इंच से काटेंगे। और ये देखिए पंद्रह इंच इसकी कमर पे, और हिप का जो निशान लगाना है हमने वो बाईस इंच पे, हमें साढ़े इक्कीस इंच तैयार चाहिए। इसमें कोई चाक होते नहीं है क्योंकि आगे से ये ओपन होता है। तो इस तरीके से देखिए ये निशान इसलिए लगा लेते हैं क्योंकि हिप पे से अगर हम नाप निशान नहीं लगाएंगे तो यहाँ से हमारा टाइट हो सकता है, अंदाज़ा अगर लेंगे तो, इसलिए हमें ये निशान लगाना ज़रूरी होता है क्योंकि चाक तो खुलने नहीं है इसमें। तो देखिए इस तरीके से। अब जो मेन चीज़ है, तो ये जो यहाँ पे ये कॉलर जो बनता है, जो इसकी जो पट्टी होती है, या तो आप अलग से डाल दें, अगर अलग से डालेंगे तो ये चीज़ यहाँ पे मोटी हो जाती है। मैं इसमें अलग से नहीं डालूंगा, मैं इसके अंदर ही रखूँगा। तो ये देखिए इसके अंदर इसको हम पाँच इंच का ये निशान लगाएंगे इस तरीके से। ये देखिए ऐसे करके।
पाँच इंच इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि ढाई तीन इंच हमारा ये ब्रॉड रहेगा तो अंदर ये आराम से चला जाएगा, तो इसलिए पाँच इंच लगा रहे हैं। तो आप भी पाँच इंच लगाएं, इससे कम ना लगाएं, क्योंकि इससे कम लगाएंगे ना तो हो सकता है कि कॉलर जब आप पलटेंगे तो वो बाहर नज़र आ जाए, तो इसलिए दिक्कत हो जाती है उसमें। ये देखिए इस तरीके से। अब जो हमारा तीरा जो है वो तीरा है इसका पंद्रह इंच, तो पंद्रह इंच और आधा इंच हमारा मार्जिन, मतलब टोटल एक इंच मार्जिन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पंद्रह और एक सोलह इंच। तो सोलह का जो आधा होगा हमारा वो आठ इंच होगा। इस तरीके से निशान लगाएंगे क्योंकि तीरे का निशान यहाँ से लगेगा, ये अंदर की साइड पूरा पलट जाएगा इस तरीके से। और उसके बाद में देखिए छत्तीस इंच इसकी चेस्ट है, तो इसमें देखिए हमने पहले जो नाप लिया था वो हल्का सा लूज करके लिया है, तो इसमें हम चार इंच की लूजिंग डालेंगे, तो छत्तीस और चार चालीस, इस तरीके से चालीस का चौथाई होगा दस इंच, तो इस तरीके से निशान लगाएंगे। और उसके बाद में यहाँ पे जो निशान लगाएंगे ये ये हम लगाएंगे साढ़े सात इंच, क्योंकि ये सूट के ऊपर डालते हैं इसलिए थोड़ा सा इसको हमें एक्स्ट्रा करके रखना है। अब कमर इसकी जो है वो तैंतीस इंच है, तो तैंतीस इंच में हम तीन इंच की इसमें लूजिंग डाल देंगे, तो ये हमारा हो जाएगा छत्तीस, इस तरीके से नौ चौक छत्तीस। अब हिप है हमारी उनतालीस इंच, इसमें हमने दो इंच की लूजिंग पहले ही उनको ऐड कर रखी थी, मगर फिर भी हमें इसमें दो इंच लूजिंग और डालनी है। क्यों? क्योंकि वो सूट के ऊपर उन्होंने पहना है, तो जब सूट के ऊपर पहनेंगे तो ये टाइट हो जाएगा। तो दो या तीन इंच की आप यहाँ से हिप पे से लूजिंग और दे दें, तो इकतालीस इंच हम कर देते हैं, इसमें दो इंच की लूजिंग और डालते हैं, तो इकतालीस का जो चौथाई होगा वो सवा दस इंच होगा इस तरीके से। और हल्का सा यहाँ पे बढ़ा लेंगे आधा या पौना इंच, तो हम नीचे रख रहे हैं ये ग्यारह इंच के करीब, ठीक है, इस तरीके से। बाकी लूज टाइट आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको सिर्फ फॉलो करना है इसका तरीका कि मैं आपको किस तरीके से ये बता रहा हूँ। तो ये देखिए ये इस तरीके से निशान लगाएंगे यहाँ पे, और इसको इस तरीके से देखिए गुलाई कर देंगे यहाँ पे। और अब इसका जो ये मुड्डा जो डाउन करना है यहाँ से कंधी, इसको करेंगे हम पौने दो इंच, और यहाँ से ये ढाई इंच और ये तीन इंच, इसको देखिए इस तरीके से गुलाई कर लेंगे, और ये इस तरीके से। अब ये देखिए यहाँ पे इसको हम एक निशान लगाएंगे ऐसे करके, फिर ये वाला निशान इस तरीके से लगाएंगे। अब ये निशान जो है देखिए इसको हल्का सा यहाँ से गुलाई में इस तरीके से लगाएंगे, ये देखिए इस तरीके से। और गुलाई में निशान लगाने के बाद में अब हल्का सा यहाँ पे डाउन कर देंगे ऐसे करके, क्योंकि जब ये हम यहाँ से सिलाई लगाएंगे तो ये इस जगह पे कम हो जाएगा और इस जगह पे ज़्यादा रहेगा। तो अगर इसको इस तरीके से नहीं करेंगे तो यहाँ पे हम जब फोल्ड करेंगे ना तो ये हमारा जो है झोल आने लगेगा। तो देखिए इस तरीके से ये इसका पूरा ये निशान लग गया है। अब इसमें हमें मार्जिन लेना है एक इंच का, ज़्यादा मार्जिन नहीं रखना है, सिर्फ एक इंच का। तो अगर आप ऐसे ले सकते हैं अंदाज से तो अंदाज से ले लें, नहीं तो इसको इस तरीके से निशान लगा के एक इंच ऐसे करके काट लें। मार्जिन सिर्फ यहीं पर ही रखना है। अब ये देखिए हम इसको देखिए कटिंग कर लेते हैं।
तो कटिंग करने के लिए या तो आप ऐसे करके कर लीजिए, जो आपने ये कपड़ा लिया है, जो निशान लगाया है, इसको इस तरीके से यहाँ से ऐसे करके पहले फोल्ड कर लें तो आपका ये जो गुलाई है ये बिल्कुल एकदम परफेक्ट आ जाएगी। और अगर ऐसे भी नहीं चाहते हैं तो दूसरे तरीके से भी आप जैसे कटिंग करना चाहते हैं कर लें। मैं आपको जो तरीका बता रहा हूँ ये इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आपको बिल्कुल एक अनाड़ी आदमी भी होगा ना, वो भी इस तरीके से रख के इसकी गुलाई काट लेगा, क्योंकि एक ही बार में काटेंगे तो दोनों की गुलाई एकदम बराबर हो जाएगी। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके। अब आपको बिल्कुल भी कहीं से नहीं छेड़ना है, दोनों ये पल्ले आपके कट गए इस तरीके से। ये देखिए ऐसे करके, ये एक इंच का मार्जिन, मार्जिन आप ज़्यादा रख सकते हैं, मगर ये हमने इसमें पहले ही लूज डाल दिया है, लूजिंग डाल दी है, तो इतना मार्जिन काफ़ी है, क्योंकि एक इंच के हिसाब से अगर आपका दो ढाई इंच टाइट हो जाता है ये, तो आप आराम से इसको लूज कर सकते हैं। तो देखिए ये इस तरीके से ये हमारा फ्रंट बिल्कुल कटिंग हो गया है। अब इसकी बैक हम किस तरीके से कटिंग करेंगे, बैक को बिछा लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से हमने इसको फ्रंट को बैक पे बिछा दिया है। और ये किस तरीके से बिछाया है, ये बंद वाला जो है देखिए ये इस तरीके से मैंने इधर रखा है। ये ऊपर की साइड में यहाँ पे हमें आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है, ये चीज़ यहाँ पे आधा इंच, और नीचे की साइड में आते आते हमें इसको दो इंच के करीब एक्स्ट्रा रखना है। अब दो इंच क्यों रखना है, क्योंकि ये यहाँ पे जब हम चौक बनाएंगे ये जो अंदर ही रहेगा तो ये थोड़ा सा गैपिंग मिलेगी, क्योंकि इतने में फिर उसका कोई मज़ा नहीं आएगा। तो इस तरीके से अगर आप ले लेंगे तो एकदम चलने में बिल्कुल एकदम आराम से चलेंगे। तो देखिए अब इसको इस तरीके से ले जाएंगे यहाँ से, और ये हम यहाँ पे निशान लगाएंगे एक इस तरीके से, देखिए ये, और ये वाला निशान भी इस तरीके से लगा लेंगे यहाँ पे, क्योंकि निशान लगाना तो पड़ेगा ही, क्योंकि निशान नहीं लगाएंगे तो सिलाई कैसे लगाएंगे। तो इस तरीके से ये निशान लगा लिया। निशान लगाने के बाद में हम इसकी जो स्लिट है यहाँ से ये दस इंच के करीब इसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे यहाँ से। तो ये निशान लगा लें। अब ये देखिए जो तीरा है हमारा, ये तीरा हमारा यहाँ से आएगा इसका। अब इसको देखिए इस तरीके से डेढ़ इंच के करीब इसको ऐसे उठा देंगे, और डेढ़ इंच जो उठाएंगे ना तो वो बिल्कुल बराबर उठाना है। तो ये जैसे आपके पास में जो स्केल है ये डेढ़ इंच चौड़ा है हमारा, तो हमने इस तरीके से इस पर निशान लगा लिया। अगर आपके पास में इससे कम या चौड़ा है तो आप निशान लगा के भी उठा सकते हैं। अब ये देखिए जैसे हमने इसका रखा है ये सोलह इंच, तो ये तीरा हमारा यहाँ पे आएगा सोलह इंच इस तरीके से, तो ये निशान लगा लेंगे ऐसे करके। और ये निशान लगाने के बाद में इसको हम यहाँ से इस तरीके से एक से सवा इंच करीब यहाँ से हम इसको हटा देंगे, क्योंकि ये जब कपड़े सूट के ऊपर पहना जाएगा या किसी आपने जैसे जीन्स कुछ भी पहन रखी है, अंदर कमीज शर्ट पहन रखी है तो उसके ऊपर पहन रखी है, तो इसको हल्का सा यहाँ से लूज ही लेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल शरीर पे वैसे नहीं पहना जाता है। तो इस तरीके से देखिए निशान लगाएंगे और उसके बाद में ये बिल्कुल बराबर से देखिए यहाँ से देखिए इसको काटेंगे ऐसे करके, इस कपड़े को मैं यहाँ से अलग कर लूँगा, ये देखिए इस तरीके से। और इसको हम देखिए यहाँ से जैसे हमने ये लिया है, अब ये कंधी इस तरीके से नापेंगे यहाँ पे पौने छः इंच, इस तरीके से पौने छः इंच का ये निशान लगा के, और ये डेढ़ इंच के करीब इसको इस तरीके से ऐसे निशान लगा देंगे। डेढ़ इंच का निशान जो लगाएंगे इसमें ना, आप इस चीज़ का ध्यान रखें, क्योंकि जब ये आपने निशान लगाया है, ये एक्स्ट्रा वाला निशान लगाने के बाद में इसको काटें, ऐसा ना हो कि इसको पहले ही काट लेंगे फिर ये चीज़ छोटी हो जाएगी। इस चीज़ का भी ध्यान रखें खास तरीके से। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए ऐसे करके, हल्का सा लूज रहेगा तो चल जाएगा इसमें। ये देखिए इस तरीके से। और इसकी बाजू जो है, जैसे सूट की बाजू काटते हैं नॉर्मल, उसी तरीके से काटनी है। तो अब मैं ये देखिए मैंने काट लिया, और काटने के बाद में इसकी बाजू काट के फिर आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से कटिंग मैंने पूरी कर ली है, ये बाजू भी कर ली है, और बाजू में मैंने ये दो इंच का मार्जिन रखा है, ये देखिए इस तरीके से। तो अब मैंने इसको कटिंग पूरी कर ली है। अब इसको किस तरीके से बनाएंगे, इसके लिए हम देखिए एक काम और कर लेते हैं। जो हमें इसकी निपिल बनानी है, जो कॉलर होता है, तो ये इस तरीके से डेढ़ इंच का ये निशान लगा लेंगे, जो कि हमें यहाँ से सिलाई लगा के ये चीज़ पलटनी है। तो या तो हल्का सा इस तरीके से कट लगा लें या तो कुटका लगा लें आप। तो ये देखिए इस तरीके से इतनी इस तरीके से सिलाई लगा के इसको हम पलटेंगे। तो इसको किस तरीके से पलटेंगे, इसके लिए चलते हैं मशीन पर। तो ये देखिए दोस्तों, ये हम मशीन पे आ गए। अब देखिए इसको सबसे पहले हमें ये चीज़ देखिए, इसको जो ये निशान लगाया है, ये वाला पल्ला इस तरीके से पकड़ेंगे और इसको ऐसे निकाल लेंगे नीचे वाले को। ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ से इस तरीके से सिलाई लगाएंगे, यहाँ पे ऐसे पक्का कर देंगे, और ये इस तरीके से देखिए सिलाई लगाएंगे। देखिए ये हो गया। अब ये जो दूसरा वाला पल्ला है, इसको यहीं से इस तरीके से निकाल के, क्योंकि ये दो दोनों चीज़ें हैं ना, इनको एक साथ बनाएंगे, क्योंकि हो सकता है कि आप अलग-अलग बनाएं। और इसको भी जैसे हमने रखा है सेम इसी तरीके से जैसे हमने ये रखा है ऐसे करके, और इसको भी नीचे से यूँ रख के, और अगर आपने इस तरीके से सिलाई लगा दी तो ये गलत हो जाएगा। अब इसको देखिए इस तरीके से लेंगे, क्योंकि इसमें हम बोलते हैं इसको जवाबी, मतलब आमने सामने। देखिए ऐसे करके रखेंगे, और जब इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे ना, तो ये आपका एक हाथ का नहीं बनेगा, ये बिल्कुल जैसा आपको चाहिए दोनों हाथ का ही बन जाएंगे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे इस तरीके से कट लगा लेंगे। अब ये कट लगाने के बाद में देखिए ये कपड़ा थोड़ा मोटा है, तो इसमें देखिए बिल्कुल भी ये जैसे कट लगाएंगे या ये पलटेंगे, ये एकदम आराम से पलट जाएगा। ये देखिए इसको इस तरीके से, और यहाँ पे इस तरीके से सिलाई लगाएंगे।
ये देखिए, बस इस चीज़ का ध्यान रखें, जब इसको पलटेंगे तो ये ध्यान रखें कि ये बिल्कुल बराबर से पलटा जाए। ये देखिए, इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद में अब हम चलते हैं प्रेस पे। पहले इसको प्रेस से सेट कर लेते हैं, फिर इसकी पॉकेट भी लगा लेते हैं, उसके बाद आपको दिखा। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से मैंने, ये थोड़ी सी छोटी पॉकेट है ऊपर की, ये देखिए इसके मुकाबले शायद आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैंने ये इस हिसाब से मैं बता दे रहा हूँ आपको। ये देखिए, ये नीचे वाली जो बड़ी वाली है वो मैंने छः इंच लंबाई और साढ़े पाँच इंच चौड़ाई है, और इसकी जो ऊपर वाली है इसकी पाँच इंच लंबाई है और पौने पाँच इंच चौड़ाई है। तो ये इतनी मैंने लगाई है, आप इससे कम बड़ कर सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये पॉकेट एक तरफ रख लेते हैं। ये देखिए, इसको भी हमने प्रेस से अच्छी तरीके से ये ऐसे बिठा दिया। अब बिठाने के बाद में देखिए इस वाले में तो हमें एक ही पॉकेट लगानी है और इसमें लगानी है हमें दो। तो देखिए एक पॉकेट हमें लगानी है ऊपर, ऊपर वाली जो पॉकेट लगानी है तो ये हमने निशान देखिए यहाँ पे लगाया है, ये हमने निशान लगाया है साढ़े आठ इंच पे, तो ये हमारा तैयार आएगा आठ इंच पे। तो देखिए इसको इस तरीके से ऐसे रखेंगे, ऐसे करके। अब ये देखिए जो इस तरीके से लगाएंगे ना तो ये नीचे का कपड़ा जो है इसको हटा देंगे ऐसे करके, क्योंकि उसमें नहीं सिलें, क्योंकि अगर उसमें सिलेंगे ना तो कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा खिंचाव आ जाता है ना तो झोल आ जाती है। इस तरीके से देखिए यहाँ पे पक्का कर देंगे, ये देखिए ऐसे करके। देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाना तो चाह रहा था कि शायद कोई और कपड़ा दिखाऊं, मगर ये जो होते हैं ये वाइट ही बनते ही हैं, तो इसलिए क्योंकि वाइट में जो है ना ज़्यादा एकदम सही तरीके से सारी सिलाइयाँ नज़र नहीं आती हैं। ये देखिए अब ये जैसे सिलाई हो गई ना, इसमें नज़र नहीं आती इतनी, फिर भी मैं आपको समझा दूंगा पूरा एकदम। अब ये देखिए एक ये ऊपर की ये लग गई और ये नीचे वाली। जब हमने ये साढ़े आठ इंच पे ये लगाने के बाद में इसकी गैपिंग का जो निशान हमने लगाया है, ये लगाया था हमने आठ इंच यहाँ से यहाँ तक। अब ये देखिए इस तरीके से ये, ये वाली पॉकेट लगाएंगे। यहाँ से जो चौड़ाई है इतनी ही लेनी है आपको। जब लगाएंगे तो एक बार नाप लें, क्योंकि देखिए ये आ रही है हमारी सवा दो इंच बिल्कुल परफेक्ट, और ये इस तरीके से ये सवा दो इंच हमारी यहाँ पे आएगी। बस ये चीज़ ज़रूर देख लें, क्योंकि ये पॉकेट जो है बिल्कुल सीध में लगा दें बराबर तो अच्छी बात है। ये देखिए इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से। अब हम ये जो दूसरी वाली है वो एक इसमें लगा लेंगे। ये हमने देखिए निशान पहले लगा दिए थे सारे, क्योंकि निशान पहले लगा के ये रहेगा कि हाँ हमें पॉकेट लगानी कहाँ पे है। ये देखिए यहाँ पे हमें निशान पहले ही लगा रखे हैं। तो इस तरीके से निशान आप भी पहले ही लगा लें पूरे। तो इसको मैं ये लगा लेता हूँ और लगाने के बाद फिर मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये वाली पॉकेट भी मैंने लगा ली है। अब ये पॉकेट दोनों लगाने के बाद में अब हमें इसकी बैक उठानी है। देखिए ये बैक पे हमने यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो देखिए इस तरीके से ये सिलाई लगाएंगे, यहाँ पे पक्की कर लेंगे ऐसे करके। यहाँ पे ऐसे पक्का करके और इस सिलाई को इस तरीके से घुमा देंगे। अब ये देखिए घुमाने के बाद में इसको इस तरीके से हाथ से सेट कर लेंगे, आराम से हो जाएगा, कोई ऐसे नहीं है कि हाथ से सेट नहीं होगा। ये देखिए इस तरीके से इसको करके अब हम इसकी कंधी ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए ये वाला पल्ला उठाएंगे सबसे पहले, ये देखिए इस तरीके से इसको ऐसे करके रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए इस तरीके से। अब मैं आपको बताऊं दोस्तों, जो मैंने ये पाँच इंच का कपड़ा रखा था, तो देखिए ये अंदर इतना आ गया। जब इसको आप इस तरीके से पलटेंगे, ये जो फ्रिल पलटी जाएगी, ये निफिल इसको, तो ये यहाँ से भी आ सकता है, तो ये अंदर ही रहेगा। अगर आप इसको पतला करेंगे, तीन इंच के करीब कर देंगे, तो ये फिर आपका साइड नहीं बैठेगा। तो इसलिए मैंने ये पाँच इंच रखा था। देखिए दोस्तों, अब ये देखिए, अब हम इसका दोस्तों पहले काटते हैं कॉलर, और कॉलर काटने के बाद में पहले कॉलर बनाते हैं, उसके बाद बाजू चढ़ाएंगे। तो पहले कॉलर बना लेते हैं, कॉलर किस तरीके से काटेंगे वो आप ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से मैंने ये कपड़ा ले लिया है। कपड़ा इस तरीके से, क्योंकि ये पूरा चौड़ा मैंने कपड़ा एकदम लिया है अच्छी तरीके से। ये देखिए ये सात सवा सात इंच चौड़ा है, इसकी लंबाई भी सत्रह इंच है, तो ये काफ़ी ज़्यादा है, इससे ज़्यादा हमें कपड़ा नहीं चाहिए। तो इस तरीके से देखिए नखून से इसको ऐसे करके सेट कर लेंगे और सेट करने के बाद में देखिए इसको डबल कर लेंगे। अब इसमें कॉलर में क्या है कि ऊपर की साइड ये वाला जो हिस्सा होगा यहाँ पे हमें जोड़ नहीं लगाना है। ये देखिए इस तरीके से। अब इसका हमें हाला नापना है कि हाला कितना आ रहा है, क्योंकि इसमें जो कॉलर हम कम से कम चढ़ाएंगे, जो हमने दूसरे पीस में चढ़ाया था वो हमने चढ़ाया था तेरह इंच, तो ये हमारा आ रहा है सवा छः मतलब साढ़े बारह इंच। तो हल्का सा हम यहाँ से छाँट लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम तेरह इंच पे ये निशान लगाएंगे, तेरह इंच पे निशान लगाएंगे। अब ये देखिए जो ये निपिल बनाई है, तो निपिल हमारी है पौने दो इंच की, तो हम यहाँ पे रखेंगे इस तरीके से पौने दो इंच। ये तैयार का मार्जिन है, इसमें हम अभी मार्जिन जो लेंगे वो अलग से लेंगे, और यहाँ पे लेंगे हम ढाई इंच तैयार। इस तरीके से इसको हम यहाँ से ऐसे हल्की सी ये गोलाई कर देंगे यहाँ पे। ये देखिए दोस्तों एकदम आराम से समझ लेना, यहाँ पे ढाई इंच और यहाँ पे जितनी भी ये निपिल है, जैसे अगर ये डेढ़ इंच भी होती तो हम यहाँ डेढ़ इंच ले लेते, एक इंच होती तो हम एक इंच ले लेते, ठीक है। इस तरीके से लेंगे। उसके बाद में हम ये वाला निशान इस तरीके से सीधा लगाएंगे, बिल्कुल बिल्कुल स्ट्रेट। अब ये देखिए जो हम इसको कटिंग करेंगे, यहाँ से आधा इंच मार्जिन लेंगे इस तरीके से, ये देखिए इधर से, और आधा इंच मार्जिन लेंगे इस साइड से, और यहाँ पे लगाएंगे एक कट। ये देखिए ये इस तरीके से। अब हमें करना क्या है, इसमें जो है इसको इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, ये देखिए ऐसे करके इसको हम फोल्ड कर लेते हैं। और फोल्ड करने के बाद में इसका हम हाला थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। उसके बाद इसको किस तरीके से चढ़ाएंगे वो आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से मैंने ये प्रेस से फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद में इसका मार्जिन बिल्कुल मैंने एकदम बराबर कर लिया है जितना मुझे चाहिए। और इसका देखिए हाला भी मैंने थोड़ा सा छाँट दिया है ये। अब छाँटने के बाद में देखिए अब इसको एक बार नाप लेता हूँ ऐसे करके, क्योंकि जब भी कॉलर चढ़ाएँ उससे पहले इसको नाप ज़रूर लें। तो ये देखिए ये इस हिसाब से मेरा बिल्कुल एकदम परफेक्ट आ जाएगा जितना मुझे चाहिए। अब ये देखिए इसको हम इस तरीके से, ये हल्की सी सिलाई यहाँ से खुल गई है क्योंकि हाला छाटा है ना, तो इसलिए मैंने पक्का करा था ऊपर। अब यहाँ पे इसको पक्का कर लेंगे क्योंकि ये छाटने से खुल जाता है फिर। तो देखिए इस तरीके से सीधी तरफ से सीधी तरफ से इसको इस तरीके से पहले खोल लेंगे कॉलर को, ऐसे करके देखिए ये जो ऐसे करके बन के आएगा। तो इसको इस तरीके से सीधी तरफ से ऐसे करके रखेंगे और जितना हमने मार्जिन लेना है उतना इसको निकाल देना है। और यहाँ पे इस तरीके से देखिए पक्का करना है। अब पक्का करने के बाद में देखिए ये जो एंड है इसको इस तरीके से एक बार देख लेंगे तो ये बराबर आ रहा है बिल्कुल एकदम। ये देखिए इसमें, ये देखिए ये बिल्कुल जहाँ पे हमने सिलाई लगा रखी थी बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से वहीं पर ही आ गया है। ये देखिए इस तरीके से। अब ये जो है इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे करके और ये ऐसे पलट लेंगे इधर। ये देखिए इसको ऐसे करके और ये कट कर देंगे। और ये वाली नोक जो है देखिए इसको इस तरीके से निकालेंगे। निकालने के बाद में अब इसी तरीके से सेम इधर भी सिलाई लगा लूँगा, उसके बाद आपको दिखा दूँ। तो ये देखिए दोस्तों ये दोनों तरफ मैंने इस तरीके से सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद में देखिए इसको इस तरफ से ऐसे करके, क्योंकि ये हमें इधर सिलाई जो लगानी है ना, ये हमें ध्यान रखना है कि ये चीज़ बिल्कुल भी इधर से ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्रंट पे ही आएगी, क्योंकि ये कॉलर जो है इस तरीके से पलट जाएगा यहाँ पे। ये देखिए ऐसे करके बस इस तरीके से कॉलर बनाने का एक फ़ायदा होता है कि आपका यहाँ पे ये सेंटर जहाँ पे ये सिलाई लगने के बाद में आराम से बन जाएगा, क्योंकि इसमें यहाँ पे जोड़ नहीं है इसलिए। ये देखिए ये इस तरीके से सिलाई लगा के, अब जैसे हमने यहाँ पे ये जोड़ नहीं लगाया है तो ये हम यहाँ पे इस तरीके से प्रेस से बिठा लेंगे। अब ये देखिए इस तरीके से ये लगाने के बाद में ये इस तरीके से आ जाएगा यहाँ से, जितना भी आपको तोड़ना है इस तरीके से देखिए ये आएगा। तो अब हम इसकी बाजू, ये देखिए ये बाजू है, इसको देखिए बाजू को भी हमने नीचे से फोल्ड करना है इस तरीके से।
ये देखिए इस तरीके से ये। अब ये सिलाई दोनों में जो लगा ली हमने, लगाने के बाद में देखिए इसको ऐसे करके डबल करके फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में इसका जो आर्मोल है इसको नाप लेंगे पहले कि ये बराबर आ रहा है या छोटा बड़ा है, या छोटा कौन सा है या बड़ा कौन सा है। तो इस तरीके से देखिए ये देखेंगे तो यहाँ से रखेंगे इस तरीके से, तो ये हमारा बिल्कुल एकदम परफेक्ट आ रहा है। तो हम बिल्कुल बराबर से लगा देंगे, मार्जिन हमारा आ जाएगा आराम से। ये देखिए इस तरीके से ये बाजू उल्टी है, इसको इस तरीके से रखेंगे ऐसे। ये देखिए ऐसे करके, ये देखिए बिल्कुल एकदम बराबर आ गई और कोई झोल नहीं है, एकदम बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में। ये देखिए, तो इसी तरीके से दूसरी वाली बाजू भी चढ़ा लेता हूँ, उसके बाद में साइड की सिलाई लगाएंगे, फिर घेरा फोल्ड करके आप ये देखिए दोस्तों, ये इस तरीके से मैंने ये दोनों बाजू चढ़ा ली हैं। अब दोनों बाजू चढ़ाने के बाद में देखिए इसकी साइड की सिलाई लगाते हैं। तो साइड की सिलाई हम पहले इस तरफ से लगाते हैं, ये जो निशान है यहाँ से देखिए इस तरीके से, क्योंकि मार्जिन हमने बिल्कुल एकदम बराबर लिया है एक इंच का, तो हम चाहे जहाँ से मर्जी लगा लें। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए बिल्कुल एकदम आराम से लगा लेंगे, कहीं से कुछ खींचने की ज़रूरत नहीं है, एकदम बराबर आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे एक सिलाई इस तरीके से पक्की कर देंगे और इसको भी इस तरीके से।
ये देखिए, ये इस तरीके से ये पूरी सिलाई लगा ली हमने। अब एक लूज टाइट की सिलाई लगा लेंगे। अब सबसे पहले अब दूसरी वाली सिलाई लगा लेते हैं इससे पहले, और उसके बाद में ये इस तरीके से फोल्ड कर देंगे इसको, यहाँ से ऐसे करके इसको फोल्ड करेंगे, फिर वो दिखाएंगे आपको। तो ये देखिए दोस्तों, ये दोनों तरफ मैंने इस तरीके से सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद में देखिए इसको घेरे को फोल्ड करते हैं इस तरीके से, और घेरा फोल्ड करके आपको दिखाते हैं इसकी फाइनल लुक। देखिए इस तरीके से ये जो कपड़ा है इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, और जो निशान लगाया था इसको बिल्कुल इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे यहाँ पे, और इसको इस तरीके से ऐसे करके देखिए। अगर आप चाहते हैं इसमें तुरपाई करना तो यहाँ पे कच्चा लगा लें, नहीं तो सिलाई भी लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे करके। अब जो हमने यहाँ पे घुमाया था हल्का सा, तो ये देखिए इसका ये वो है कि यहाँ पे हमने जब ये घुमा दिया तो ये यहाँ पे झोल नहीं पड़ रहा है। देखिए इस तरीके से ये बराबर आ रहा है, नहीं तो यहाँ पे ये निकल जाता। ये देखिए इस तरीके से। तो ये मैं घेरा पूरा फोल्ड कर लेता हूँ, उसके बाद आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये इसकी फाइनल लुक है इस तरीके से। और ये देखिए जैसे एक पॉकेट ये हो गई, और एक पॉकेट ये हो गई, और एक पॉकेट ये हो गई। तो ये तीन पॉकेट इसमें लगती हैं। कई जगह पे जो है दो पॉकेट ही लगती हैं, ये ऊपर वाली पॉकेट नहीं लगाते हैं। वो आपकी मर्जी है कि आपको तीनों चाहिए या दो चाहिए। तो आप देखिए इस तरीके से लगा लेंगे। अभी हमने देखिए इसमें काज नहीं बने, यहाँ पे हमें काज बनाने, काज बनाने के बाद में फिर ये एकदम बिल्कुल आराम से रुका रहेगा। देखिए अब जैसे अभी भी ये एकदम बैठा हुआ है, तो इस तरीके से आप अपना ये coat बना सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अब हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।